हाँ तो नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, बेरोजगारों के लिए बड़ी खुशखबरी, rajasthan patwari भर्ती के लिए इंतजार कर रहे बेरोजगारों के लिए आप देख सकते हैं patwari भर्ती को लेकर के patwari भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं बयालीस सौ सात पदों पर, चार हज़ार दो सौ सात पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी हो चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं डिटेल, आप पूरे डिटेल से हम आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाले हैं कि क्या योग्यता रहेगी, क्या सिलेबस रहेगा, आवेदन कब से कब भरे जाएंगे, क्या फीस रहेगी, पूरी डिटेल से हम पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो अंत तक पूरा वीडियो जरूर देखिए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा अनुरोध है कि अभी तक यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से 5 दिसंबर 2019 को ये अपडेट दिया गया है। patwari भर्ती परीक्षा 2019 को लेकर के विज्ञप्ति जारी हो चुकी है। दोस्तों, आप देख सकते हैं जो बेरोजगार युवा patwari भर्ती का इंतजार कर रहे थे उनके लिए बड़ी खुशखबरी यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं। दोस्तों, इसी प्रकार के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको इसी प्रकार के भर्तियों से संबंधित वीडियो हमेशा मिलते रहें। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले बात करते हैं राजस्थान भू राजस्व भू अभिलेख नियम उन्नीस सौ सत्तावन के संशोधित विज्ञप्ति नियम 2019 में राजस्थान अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित सॉरी दोस्तों अनुसूचित क्षेत्र एवं के विद्यार्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी यहाँ पे आप देख सकते हैं। पद एवं विभाग की बात करें तो दोस्तों patwari पदों पर यह भर्ती होने वाली है। विभागीय राजस्व मंडल राजस्थान अजमेर की ओर से ये भर्ती विज्ञ भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है, जिसमें कुल पदों की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बयालीस सौ सात पदों पर यह भर्ती होने वाली है। गैर अनुसूचित क्षेत्र के छत्तीस सौ सैंतीस पद एवं अनुसूचित क्षेत्र के पाँच सौ सत्तर पदों पर यह भर्ती होने वाली है, जिसके लिए न्यूनतम आयु की बात करें दोस्तों, यहाँ पे आयु की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एक जनवरी 2020 से जो है आयु की गणना की जाएगी। न्यूनतम आयु कम से कम 18 वर्ष होना चाहिए और अधिकतम आयु आपकी 40 वर्ष होनी चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं नियम के अनुसार आरक्षण वर्ग के लिए यहाँ पे अलग से जो है आयु में छूट का प्रावधान रहेगा, जैसा आपको सभी भर्तियों में मिलता है। आप यहाँ देख सकते हैं वेतन की बात करें तो दोस्तों वेतन न्यूनतम वेतन आपका बीस हज़ार आठ सौ रुपये वेतन रहेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं परीक्षा शुल्क की बात करें तो सामान्य वर्ग के आर्थिक कमजोर रूप से विद्यार्थियों के लिए यहाँ पे देख सकते हैं चार सौ पचास रुपये फीस रहेगी। यहाँ पे अति पिछड़ा वर्ग की बात करें या अन्य पिछड़ा वर्ग नॉन क्रीमिलियर की बात करें तो तीन सौ पचास रुपये फीस रहेगी। यहाँ पे इसी प्रकार से आप देख सकते हैं अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों एवं दिव्यांगजन या सभी श्रेणी जिनके परिवार की वार्षिक आय दो लाख दो पॉइंट पचास लाख रुपए से मतलब ढाई लाख रुपए से कम है तो उनके लिए फीस का प्रावधान आप यहाँ पे देख सकते हैं दो सौ पचास रुपये यहाँ पे रहेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसी प्रकार से आरक्षण का लाभ उठाने वाले विद्यार्थियों के लिए दो सौ रुपये की फीस रहेगी। अब योग्यता की बात करें तो दोस्तों योग्यता को लेकर के काफ़ी ज़्यादा लोगों को जो है कितनी क्या योग्यता रहेगी, तो इसके बारे में दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं बैचलर डिग्री फ्रॉम यूनिवर्सिटी, आपको किसी भी यूनिवर्सिटी से आपके पास बैचलर डिग्री होना आवश्यक है, मतलब आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए। आप देख सकते हैं साथ ही ओ लेवल का हायर लेवल का सर्टिफिकेट, मतलब आपका कंप्यूटर सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, under control department electrician government of India के द्वारा रजिस्टर्ड हो, या फिर आपके कंप्यूटर ऑपरेटर प्रोग्रामिंग असिस्टेंट मतलब कोपा का यदि आपने कोर्स किया हुआ हो तो वो भी आपका वैलिड होगा। मतलब आपको सीधे तौर पे बता दें तो देख सकते हैं दोस्तों ये भर्ती जो है शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो ये ग्रेजुएशन वाले विद्यार्थियों के लिए होगी दोस्तों। जो ट्वेल्थ पास विद्यार्थी हैं उनके लिए ये भर्ती नहीं होगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो विद्यार्थी ट्वेल्थ की सोच रहे थे कि ट्वेल्थ पास ये भर्ती होगी, तो ट्वेल्थ पास ये भर्ती नहीं होने वाली है। यहाँ पे B A, B S C, B com यदि आपने किया हुआ है तो आपको आप ये भर्ती का लाभ ले सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं डिग्री, डिप्लोमा यदि साइंस सर्टिफिकेट आपके आपके पास किसी भी प्रकार का कोई भी सर्टिफिकेट हो डिप्लोमा या डिग्री का तो वो भी वैलिड रहेगा। थ्री ईयर का डिप्लोमा यदि आपने कंप्यूटर का किया हुआ है तो वो आपका वैलिड रहेगा। आर एस सी I T की बात करें तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं आर एस सी I T का भी प्रावधान है। यदि आपने आर एस सी I T कर रखी है तो आर एस सी I T से का भी आप यहाँ पे देख सकते हैं आप इस योजना जो सॉरी दोस्तों इस भर्ती में जो है वेरीफाई हो सकते हैं, इस भर्ती के लिए वैलिड होंगे। तो इसी प्रकार से आप देख सकते हैं senior secondary certificate from recognise board, यदि आपने बारहवीं क्लास में आपके पास साइंस कंप्यूटर साइंस रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कंप्यूटर साइंस यदि आपके पास बारहवीं में रहा है तो भी आप इस आवेदन को भर सकेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस प्रकार से ये क्वालिफिकेशंस रहेगी दोस्तों। आप क्वालिफिकेशंस की आपके यहाँ पे देख सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे बताया गया है कि working knowledge of Hindi writing एवं देवनागरी लिपि में आपका जो है मतलब आपको बता दें कि हिंदी और देवनागरी लिपि का आपके पास ज्ञान होना चाहिए और राजस्थान कल्चर का भी आपको ज्ञान होना आवश्यक है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं ये रहेगी योग्यता के बारे में दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों पदों की भर्ती की। कमी एवं वृद्धि एवं आरक्षण संबंधी प्रावधानों के संबंध में राज्य सरकार ने नवीनतम नियमों के अनुसार परिवर्तन किया जा सकेगा। मतलब इसमें यदि कोई पदों में कोई बढ़ोतरी होती है या कमी होती है तो राज्य सरकार इसमें अब कर सकती है। आवेदन करने की तिथि की बात करें तो दोस्तों 20 जनवरी से ये आवेदन होने स्टार्ट हो जाएंगे। इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप देख सकते हैं R S M S S B की वेबसाइट से, मतलब अधीनस्थ बोर्ड यह परीक्षा कराएगा दोस्तों। आप यहाँ पे देख सकते हैं 19 फरवरी दोस्तों 19 फरवरी रात 12 बजे तक आप आवेदन कर सकेंगे। अंतिम तिथि का इंतजार नहीं करें, आप जल्द से जल्द आवेदन कर दें, यह आपको यहाँ पे सूचित किया गया है। परीक्षा तिथि एवं स्थान की एवं माह की बात करें तो दोस्तों आप देख सकते हैं परीक्षा बोर्ड या आवंटन या परीक्षा केंद्र की कार्रवाई, परीक्षा की तिथि, समय, स्थान संबंधित सूचना विभाग की वेबसाइट पर विज्ञप्ति के माध्यम से अलग से प्रकाशित किया जाएगा। अभी कोई भी प्रकार का कोई नोटिस जारी नहीं हुआ है कि भर्ती जो है कब होने वाली है, इसकी परीक्षा कब होगी। अन्य बिंदु एवं सूचना की बात करें तो परीक्षा शुल्क, आवेदन प्रक्रिया, आरक्षण संबंधी प्रावधान, रिक्त पदों के वर्गीकरण एवं आयु के छूट के प्रावधान के लिए परीक्षा की स्कीम की विस्तृत पाठ और पाठ्यक्रम मतलब आपको सिलेबस से संबंधित जानकारी के लिए आपको इस वेबसाइट पर जाना होगा, जो अधीनस्थ अधीनस्थ बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot R S M S S B dot Rajasthan dot G O V dot in. इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वेबसाइट के इस वेबसाइट से आप अपना पाठ्यक्रम मतलब सिलेबस की पूरी जानकारी ले सकेंगे। साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हैं इस परीक्षा के संबंध में समय समय पर जारी सूचनाओं को बोर्ड के उपरोक्त वेबसाइट पर प्राप्त कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त किसी भी प्रकार के मार्गदर्शन सूचना हेतु राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड, राज्य कृषि प्रबंध प्रबंधन संस्थान परिषद दुर्गापुरा जयपुर में स्थित स्वागत कक्ष में व्यक्तिगत रूप से अथवा दूरभाष नंबर ये दिया हुआ है, इस पर आप संपर्क कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, विज्ञप्ति जो है आ चुकी है patwari bharti का। जो विज्ञाप विज्ञापन की बात करें तो दोस्तों विज्ञापन जारी हो चुका है। अब बात करते हैं दोस्तों इसके सिलेबस की, तो सिलेबस को जल्द से जल्द हम आपको बता देंगे कि इसका क्या सिलेबस रहेगा जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी होगा। तो अभी आवेदन फॉर्म की बात करें तो दोस्तों अभी आवेदन फॉर्म जनवरी माह में 2020 में भरे जाएंगे। तो आप देख सकते हैं जो विद्यार्थी patwari bharti का इंतजार कर रहे थे उनके लिए बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। यहाँ पे अभी से आप तैयारी में जुट जाइए, आपके पास काफ़ी समय है। अभी किसी भी प्रकार का कोई नोटिस जारी नहीं हुआ है कि आपकी एग्जाम कब होगी, तो इसे लेकर किसी भी प्रकार का कोई नोटिस जारी नहीं हुआ है, तो आपके पास समय है, आप आसानी से अपनी तैयारी कीजिए दोस्तों। अभी तक बेस्ट ऑफ लक। और यहाँ पे देख सकते हैं, और कोई आपके मन में कोई सवाल हो patwari bharti को लेकर के तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम आपकी पूरी सहायता करेंगे। आपसे को इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलते रहेंगे। फिर मिलेंगे आपसे इसी प्रकार की एक नई भर्ती एवं नई जानकारी के साथ। जब तक नमस्कार।